Kanpur की लड़ाई भी इस बार बेहद दिलचस्प हो चुकी है। वहाँ पर भी बड़े बड़े दिग्गज पहुँचते हैं और लगातार आप जीत के दावे करते हैं। लेकिन इस बार कानपुर का सबसे बड़ा मुद्दा आपको क्या दिखाई दिया?
लॉ एंड ऑर्डर है कानपुर का सबसे बड़ा मुद्दा। सिक्योरिटी पब्लिक को जो लोकल प्रॉब्लम होती थी शहरों में, और बिकरू कांड आपको याद होगा कानपुर का, और ये पूरे खित्ते में एक जमाने में लॉ एंड ऑर्डर बहुत बड़ा इशू था और अभी भी है।
बिल्कुल।
चूंकि कानपुर एक मिक्स मिक्स्ड पॉपुलेशन का शहर है, इंडस्ट्रियल शहर है, और जहाँ पे इंडस्ट्रियल एक्टिविटी होती है वहाँ कई बार इस तरह के एलिमेंट सिर उठाते ही उठाते हैं। लेकिन कानपुर में स्मार्ट सिटी घोषित करके उसको सुधारने की कोशिश की गई, साथ में लॉ एंड ऑर्डर को ठीक करने की कोशिश की गई। इसलिए कानपुर बहुत ही अहम है दोनों पार्टियों के लिए, समाजवादी पार्टी के लिए भी और BJP के लिए। चूंकि BJP का ये तो गढ़ गढ़ माना जाता है, चूंकि यहाँ का जो पॉपुलेशन का समीकरण है वो BJP के फेवर में जाता है।
हम्म।
अगर एक दो सीटों को छोड़ दे जहां समाजवादी पार्टी लगातार जीती है, वो भी केवल जो जातीय समीकरण या धार्मिक समीकरण है उस वजह से, अन्यथा कानपुर को लेकर जो गतिविधियां रही हैं पिछले दिनों में, चाहे टेनरीज की, गंगा की सफाई को लेकर, एम्प्लॉयमेंट को लेकर, वहाँ जी वहाँ खुद योगी आदित्यनाथ भी गए थे, वहाँ सेल्फी पॉइंट भी बनाया इन्होंने।
जी। बिल्कुल। वहाँ अटल घाट भी बनाया गया है जिसका सौंदर्यीकरण किया गया है। बिल्कुल। सेल्फी पॉइंट भी बनाया गया है। और वहीं पर जब हमने ग्राउंड रिपोर्टिंग की थी अपने बाइक रिपोर्टर में, तो हमने देखा था कि बड़े बड़े वहां पे चादर फैलाकर दस्तखत के लिए एक बड़ा अभियान चलाया गया है चुनाव आयोग की ओर से। जितने भी लोग अटल घाट पर जाते हैं वहां पर सिग्नेचर जरूर करके आते थे कि मैं मतदान करूंगा, और अपनी कुछ लाइनें भी वहां पर जिक्र करते थे।
और चुनाव आयोग के लिए शहरी क्षेत्र में मतदान बढ़ाना भी बड़ा, बड़ी चुनौती है और लोगों को निकलना चाहिए, कम से कम शहर के लोगों को जरूर ज्यादा वोट डालना चाहिए।
बड़ी चुनौती है। ये बिल्कुल सही कहा आपने कि शहरी क्षेत्रों में मतदाता कम निकलते हैं। ब्रजेश शुक्ला जी सीधे आपके पास आते हुए, लेकिन जल्दी से मैं, चूंकि उद्योग मंत्री हैं सतीश महाना, और उद्योगों को लेकर लगातार योगी सरकार को घेरने की कोशिश विरोधी दलों की ओर से की जाती रही है, लेकिन अगर यहाँ पर मैं बात महाना की सीट की कर लूं, अभी वो महाराजपुर से विधायक हैं और वहां पर तीसरी बार हैट्रिक लगा रहे हैं, लेकिन आठवीं बार जीत के लिए वो दावे कर रहे हैं क्योंकि सात बार वो जीत चुके हैं। उनकी जो जातियों के वोटर हैं वो एक हजार से भी कम हैं। उत्तर प्रदेश की राजनीति में ऐसे बहुत कम हिस्से दिखाई देंगे जहां पर आप जिस जाति से ताल्लुक रखते हैं उसी जाति के उम्मीदवार को वहां पर खड़ा किया जाता है मतदाताओं के मिजाज को भांपते हुए। लेकिन सतीश महाना में आखिर ऐसा क्या रहा कि अब तक जातियों के जंजाल को तोड़कर सात बार वो चुने गए। हालांकि इस बार मुकाबला कड़ा करने की कोशिश समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार की ओर से जरूर की जा रही है।
चित्रा जी, दो ऐसी सीटें हैं, एक सुरेश खन्ना की शाहजहांपुर और एक महाराजपुर।
सुरेश खन्ना की, बिल्कुल बिल्कुल,
और महाराजपुर में मैं अभी दौरे में गया था, आप देखिए गांव में सतीश महाना पर जो रुझान है, पता नहीं क्या ऐसा करते हैं वो, लोगों से मिलते हैं, लोगों के गांवों में जाते हैं, छोटे छोटे फंक्शन में जाते हैं वो, और, और उनके दुख दर्द को बांटने का प्रयास करते हैं। इसलिए सतीश महाना का अब चुनाव है, चुनाव हो रहा है, लेकिन मुझे लगता है कि सतीश महाना आज भी लोकप्रिय हैं। और आप देखिएगा कि सतीश महाना के प्रति जिनके जो उनके जाति को कोई समीकरण नहीं है, लेकिन सभी जातियों का, मुझे तो बड़ा ताजुब होता है, मुस्लिम वर्ग का भी समर्थन उनको मिलता है।
हाँ।
अब ये एक इस पर एक रिसर्च जरूर होना चाहिए कि जिनका जाति नहीं उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में वो कितने कैसे जीत सकते हैं।
बिल्कुल, ये बिल्कुल सही कहा। यूपी और बिहार ये दो ऐसे राज्य हैं जहां पर बिना जातियों के तो बात ही नहीं होती। इवन कई इलाकों में मुझे सौ दिन से ज्यादा हो चुके हैं उत्तर प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में जाकर कवरेज करते हुए। जहां भी जाइए कई ऐसे वोटर्स भी हमें मिले जो पहले हमारी जाति भी पूछते हैं और जब उनसे सवाल करो तो वो ये कहते हुए नजर आते हैं कि बहनी जेकर जाति रही होई के तो वोट देब और कम से कम ज्यादा फायदा हो, इस तरह की भी बातें उनकी ओर से कही जाती है। लेकिन राजकुमार जी मैं आपके पास आते हुए जल्दी से जरा कन्नौज की भी हम बात कर लेते हैं। देखिए कानपुर में कन्नौज के इत्र व्यापारी की वहां छापेमारी होती है, उसके बाद कन्नौज तक इसकी गूंज सुनाई देती है, वहां पर भी कुछ जगहों पर जो इत्र व्यापारी है वहां पर छापेमारी होती है। ये छापेमारी कितना बड़ा मुद्दा, यत्र तत्र सर्वत्र जो इत्र वहां पर फैला हुआ है उसकी खुशबू किसको मिलेगी? असीम अरुण जो पूर्व पुलिस अधिकारी रहे हैं उनको कन्नौज सीट से चुनावी मैदान में उतारा है भारतीय जनता पार्टी में, उनके लिए मुकाबला कितना कड़ा और बड़ा आपको दिखाई दे रहा है?
चित्रा जी देखिए, कन्नौज एक जमाने में समाजवादी पार्टी का गढ़ था।
हम्म।
वहां से डॉक्टर राम मनोहर लोहिया भी पार्लियामेंट गए थे, वहां से मुलायम सिंह जी भी गए हैं, वहां से Akhilesh Yadav जी भी गए हैं और डिम्पल जी भी गई हैं।
बिल्कुल।
लेकिन 2014 के बाद से ये गढ़ टूट गया समाजवादी पार्टी का।
बिल्कुल।
और अभी जो बात आपने कही असीम अरुण को लेकर, तो वहां कानपुर, माफ कीजिएगा, कन्नौज की सुरक्षित सीट से वो लड़ रहे हैं।
कन्नौज, बिल्कुल।
वहां पर जो मे-, मेरी जानकारी है, अ, असीम अरुण को सवर्णों का भी बहुत अच्छा समर्थन मिल रहा है। क्योंकि एक आईपीएस अधिकारी रहे हैं, पहली बार चुनाव लड़ रहे हैं, उसके पहले कोई राजनीतिक कंट्रोवर्सी नहीं है, उनका कामकाज किसी ने देखा नहीं है। तो जब इस तरह का कोई व्यक्ति जाता है, BJP से लड़ रहे हैं, उनके पक्ष में बड़ी-बड़ी सभाएं भी हो रही हैं, तो उसका माइलेज मिलता है।
हम्म।
लेकिन आप ये भी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि समाजवादी पार्टी के विधायक भी उस सीट से दोहरे साहब हैं, वो कई बार जीतते रहे, तो मुकाबला दिलचस्प है वहां पर।
बिल्कुल, बिल्कुल।
लेकिन मुझे थोड़ी सी बढ़त, चाहे वो कह लीजिए कि, अ, असीम अरुण के आईपीएस होने की वजह से या चर्चा में होने की वजह से या नए कैंडिडेट होने की वजह से, थोड़ी सी बढ़त मुझे असीम अरुण साहब की वहां पर दिखाई दी।
हेमंत तिवारी जी सीधे आपके पास आते हुए, असीम अरुण अब कितनी कामयाबी दिला पाएंगे वहां पर, इस पर तो हमारी नजर है ही, लेकिन कन्नौज वो सीट है जहां पर राजनीति के ककहरे को सीखते हुए पहली बार कामयाबी हासिल की थी, चाहे वो Akhilesh Yadav की हम बात करें या फिर उनकी पत्नी डिंपल यादव की बात करें। यही वो सीट है जहां से शीला दीक्षित भी पहली बार सांसद बनकर लोकसभा तक पहुंची थी। तो यहां पर इस बार का मुकाबला किस तरह से देख रहे हैं आप, और सबसे बड़ा मुद्दा कन्नौज का इस बार का क्या रहने वाला है?
देखिए, चाहे कन्नौज हो या कानपुर, मुद्दे की बात बताएं तो ईमानदारी की बात है, हालांकि जमहूरियत के लिए बहुत अच्छा नहीं है।
जी।
मुद्दे कहाँ हैं, मुद्दे कहाँ उठ रहे हैं?
हम्म।
नहीं उठ रहे हैं। जाति, जाति देखिए, जाति चल रही है और इसीलिए जातियों को इंटैक्ट रखने पर Akhilesh Yadav ने भी काम किया और भारतीय जनता पार्टी ने भी काम किया।
नहीं है मुद्दे। हम्म।
एंटी इनकम्बेंसी निश्चित रूप से है।
तमाम कॉजेज को लेकर के अलग अलग स्थानों पर कहीं लोकली है।
ठीक है हेमंत जी, आप जो बातें कह रहे हैं उसी से जुड़ा हुआ अगला सवाल मैं पूछ लेती हूँ। देखिए, एक तरफ इत्र कारोबारियों के ऊपर छापे, जिसको बड़ा मुद्दा बनाया Akhilesh Yadav ने, दूसरी तरफ इत्र व्यापारियों की सुरक्षा को लेकर बड़ा मुद्दा बनाती है BJP की भैया हम व्यापारियों को सुरक्षा देते हैं। तो इस बीच में तय करना है कन्नौज को कि वो अपनी राह किस ओर लेकर जाएगा।
देखिए चित्रा जी, आपने इतिहास देखा होगा, उत्तर प्रदेश में पाँच साल में सरकारें बदलने की जो रवायत रही है उसका मूल मंत्र, एक बड़ा इशू, कॉमन इशू पिछले 25 वर्षों में रहा है law and order.
हम्म।
Law and order एक ऐसा फ्रंट है जहां BJP का अपर हैंड है और सुरक्षा देने की जहां तक बात है तो इतना तो आप जान लीजिए कि समाजवादी पार्टी का जो ट्रैक रिकॉर्ड रहा है, जो अतीत का इतिहास रहा है, बहुत अच्छा नहीं रहा है।
हम्म।
शायद यही एक ऐसा बिंदु है जो भारतीय जनता पार्टी को उत्तर प्रदेश के समग्र चुनाव में कन्नौज से लेकर के इस चरण में जो हाथरस शुरू होकर के झांसी ललितपुर तक जाता है उसको अपर हैंड दे रहा है और, और एंटी इनकम्बेंसी।
बिल्कुल। और कई ऐसे मुद्दे हैं जिसको बनाने की कोशिश की गई। देखिए, गर्मी वाला बयान तो हम सबने देखा था पहले चरण के चुनाव के दौरान ही किस तरह से मुद्दे में छाया रहा था जब मुख्यमंत्री योगी कहते हैं कि गर्मी निकाल देंगे। लेकिन अब Akhilesh Yadav की ओर से परसों ही कहा गया है कि हम तो बाबा जी का भाप निकाल देंगे। तो इस तरह के भी शब्दों का इस्तेमाल किया जा रहा है एक दूसरे पर हमले के लिए।